नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel KRITI VIDYA TUTORIALS में। मैं हूं मिथिलेश वर्मा और आज हम लोग पढ़ेंगे सामाजिक अध्ययन का पार्ट थर्ड पढ़ेंगे। इससे पहले हम लोग पार्ट टू देख लिए हैं और ये वीडियो हम लोग आज बिहार शिक्षक पात्रता परीक्षा 2011 में पूछे गए प्रश्नों को देखेंगे और आज हम लोग प्रश्न 31 से लेकर के 45 तक देखेंगे। तो ये वीडियो उन लोगों के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है जो JTET की तैयारी कर रहे हैं या CTET की तैयारी कर रहे हैं या किसी भी स्टेट के टेट की तैयारी कर रहे हैं, उन लोगों के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो आइए हम लोग 31 नंबर क्वेश्चन देखते हैं कि भारत का सबसे ऊंचाई पर स्थित नागरिक हवाई अड्डा है। सबसे ऊंचाई पर स्थित नागरिक हवाई अड्डा कौन है? लेह, शिमला, श्रीनगर या गुवाहाटी। तो इसका सही आंसर होगा लेह। यही है नागरिक हवाई अड्डा जो सबसे अधिक ऊंचाई पर है। और ये जान लेना चाहिए कि लेह हवाई अड्डा जो है वह लद्दाख में है, वह लद्दाख में है। तो हम लोग देख लिए इसको। नेक्स्ट देखते हैं कि 32 सबसे कम श्रमिकों की आवश्यकता वाला उद्योग है। सबसे कम लेबर जिसमें सबसे कम लगे उस तरह का जो उद्योग है वह कौन है? वस्त्र उद्योग, इस्पात उद्योग, कृषि या रेलवे। तो इसका जो इन चारों में से जो दिया हुआ है उसमें सबसे कम श्रमिक जो लगेगा वह उस इस्पात उद्योग में लगेगा। तो इस्पात उद्योग में सबसे कम श्रमिकों की आवश्यकता होती है। नेक्स्ट प्रश्न है कि 2011 की जनगणना के अनुसार सर्वाधिक साक्षरता वाला प्रदेश है। सर्वाधिक साक्षरता वाला प्रदेश कौन है? 2011 की जनगणना के अनुसार बिहार, महाराष्ट्र, केरल या गुजरात। तो हम लोग इसका जानते हैं कि सर्वाधिक साक्षरता वाला राज्य जो है वह केरल है। और ये देख, ये जानना पड़ेगा कि केरल में जो है सर साक्षरता कितना है, तो 94%। ध्यान रखिएगा, सर्वाधिक साक्षरता वाला राज्य केरल जिसमें साक्षरता परसेंटेज है 94%। और सबसे कम साक्षरता वाला जो है वह है बिहार, और बिहार में है 61.9%।
एट परसेंट। थोड़ा हम लोग महाराष्ट्र की यदि बात करें तो 82.3 परसेंट और गुजरात की बात करें तो 78 परसेंट है। तो देख लिए कि सर्वाधिक साक्षरता वाला प्रदेश कौन है, तो केरल, जिसका परसेंटेज क्या है 94। तो रैंकिंग में आपका वन आया। और सबसे कम साक्षरता वाला यदि पूछा जाए तो बिहार, जिसका परसेंटेज कितना है 61.8 परसेंटेज है। नेक्स्ट है कि सर्च इंजन क्या है। तो सर्च इंजन क्या है, इंटरनेट खोजी, खोजी वाहन है, खोजी मोटर है, या ये सभी हैं। तो इसका सही आंसर जो होगा वो होगा सर्च इंजन जो है वह एक इंटरनेट खोजी है। इंटरनेट खोजी को सर्च इंजन भी कहते हैं। इंटरनेट खोजी कह लीजिए या सर्च इंजन कह लीजिए। इसके माध्यम से हम लोग एक स्थान पर बैठे-बैठे विभिन्न जानकारियां कंप्यूटर के माध्यम से प्राप्त कर लेते हैं। जानते ही हैं इंटरनेट, हम लोग यहीं बैठे-बैठे पूरी दुनिया का समाचार देख सकते हैं, जान सकते हैं। और जो सर्च इंजन जो है, प्रमुख सर्च इंजन यदि बात किया जाए, सर्च इंजन जो है प्रमुख, वह एक गूगल क्रोम है। गूगल क्रोम, गूगल क्रोम है और मोजिला है, ध्यान दीजिएगा मोजिला, और एक है बिंग, बिंग। ये सभी सर्च इंजन है, गूगल क्रोम, मोजिला फायरफॉक्स और बिंग, ये प्रमुख सर्च इंजन है। हम लोग जनरली जो भी चीज़ सर्च करते हैं तो गूगल क्रोम से करते हैं, मोजिला से करते हैं, बिंग से करते हैं, या तो फिर मुख्यतः यही तीन हैं, गूगल क्रोम, मोजिला फायरफॉक्स और बिंग। नेक्स्ट प्रश्न है कि चुनाव आयोग का मुख्यालय कहाँ है? चुनाव आयोग का मुख्यालय कहाँ है? मुंबई में, चेन्नई में, कोलकाता में या दिल्ली दिल्ली में? तो इसका सही उत्तर होगा वह होगा दिल्ली में। तो चुनाव आयोग का मुख्यालय नई दिल्ली में है। चुनाव आयोग एक संवैधानिक संस्था है, यह एक संवैधानिक संस्था है। इसका प्रमुख कार्य जो होता है वह चुनाव कराना होता है, चुनाव कराना होता है। और यह तीन सदस्यीय संस्था है, यह तीन सदस्यीय संस्था है। यह जो है वह तीन सदस्यीय संस्था है, जिसमें एक मुख्य चुनाव आयुक्त, मुख्य चुनाव आयुक्त तथा दो चुनाव आयुक्त होते हैं, दो चुनाव आयुक्त होते हैं। तो हम लोग जाने कि चुनाव आयोग जो है वह तीन सदस्यीय संस्था है, जिसमें एक मुख्य चुनाव आयुक्त तथा दो चुनाव आयुक्त होते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है कि कौन सी संस्था बैंकों के कामकाज पर नियंत्रण रखती है? रिजर्व बैंक, सीबीआई, सरकार या ये सभी? तो कौन सी संस्था बैंकों बैंकों के कामकाज पर नियंत्रण रखती है? तो इसका सही उत्तर जो होगा वह होगा reserve bank, RBI. Reserve bank को हम लोग क्या कहते हैं? आरबीआई। रिजर्व बैंक की स्थापना बैंकों पर नियंत्रण तथा आवश्यक दिशा निर्देश देने के उद्देश्य से की गई थी। और आरबीआई की स्थापना, ध्यान रखिएगा, यह प्रश्न भी आता है, आरबीआई की स्थापना एक अप्रैल एक अप्रैल 1935 को हुई थी, को हुई थी। आरबीआई की स्थापना 1 अप्रैल 1935 को हुई थी तथा 1 जनवरी 1 जनवरी उन्नीस सौ उनचास को आरबीआई का राष्ट्रीयकरण कर दिया गया, राष्ट्रीयकरण कर दिया गया। इसको भी ध्यान रखेंगे मित्रों कि कौन सी संस्था बैंकों के कामकाज पर नियंत्रण रखती है, तो reserve bank of India RBI. और इसका जो स्थापना किया गया था तो एक अप्रैल 1935 को और 1 जनवरी उन्नीस सौ उनचास को राष्ट्रीयकरण कर दिया गया। नेक्स्ट है कि निम्न में से कौन व्यापारिक फसल नहीं है? व्यापारिक फसल नहीं है मखाना, मक्का, जूट या कपास। तो व्यापारिक फसल कौन नहीं है? तो इसका जो सही आंसर होगा, व्यापारिक फसल नहीं है तो ध्यान रखेंगे मक्का जो है व्यापारिक फसल नहीं है। इसमें ध्यान रखेंगे मखाना, जूट और कपास तथा गन्ना। ध्यान दीजिएगा, मखाना, जूट, कपास तथा गन्ना गन्ना आदि भारत की, आदि भारत की प्रमुख वाणिज्यिक फसलें हैं। प्रमुख वाणिज्यिक फसलें हैं। जबकि ध्यान दीजिएगा, मक्का जो है यह एक वाणिज्यिक फसल नहीं है, यह एक खाद्य फसल है। जबकि ध्यान दीजिए, जबकि मक्का वाणिज्यिक फसल नहीं है, वाणिज्यिक फसल नहीं है, यह एक खाद्य फसल है। ध्यान दीजिएगा, यह एक खाद्य फसल है। तो हमारा जो सही उत्तर होगा वह होगा बी, मक्का जो है व्यापारिक फसल नहीं है, जबकि मक्का क्या है, एक खाद्य फसल है। नेक्स्ट है कि गरीब रथ क्या है। गरीब रथ क्या है? दूल्हा गाड़ी है, गरीबों की गाड़ी, यात्री गाड़ी है, या ये सभी है। तो गरीब रथ ध्यान दीजिएगा, गरीब रथ जो है वह एक यात्री गाड़ी है जिसमें हम लोग, यह एक ट्रेन है, गरीब रथ ट्रेन है, कहिए कि यात्री गाड़ी है। और गरीब रथ एक ट्रेन है, इसकी शुरुआत जो है पूर्व मुख्यमंत्री, इसकी शुरुआत जो है गरीब रथ की जो शुरुआत किए थे तो पूर्व मुख्य, पूर्व मुख्यमंत्री कहिए, ये बिहार के मुख्यमंत्री, पूर्व मुख्यमंत्री थे बिहार के, या तो कहिए कि रेल मंत्री, उस समय तत्कालीन रेल मंत्री जो थे वो लालू प्रसाद यादव, लालू प्रसाद यादव ने की थी। तो गरीब रथ की की शुरुआत कौन किया था? बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री, बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री या कहिए कि पूर्व रेलवे मंत्री या उस समय तत्कालीन रेलवे मंत्री लालू प्रसाद यादव ने की थी। यह एयर, यह एक एसी ट्रेन है, ये कंप्लीट एसी ट्रेन है, इसमें जनरल, यह एक एसी ट्रेन है, वातानुकूलित ट्रेन है जो कम आय वाले व्यक्तियों को ध्यान में रखकर चलाई गई है। कम आय वाले भी व्यक्ति एसी ट्रेन में सफ़र कर सकें, इस उद्देश्य से गरीब रथ को चलाया गया। नेक्स्ट है कि भारत का सबसे लंबा रेलवे प्लेटफार्म है। भारत का सबसे लंबा रेलवे प्लेटफार्म है? पटना में, सोनपुर में, दिल्ली में या खड़गपुर में? तो मित्रों ध्यान देंगे कि यह प्रश्न हम लोग पढ़ रहे हैं 2011 का। तो 2011 में हमारा सबसे बड़ा, सबसे लंबा रेलवे प्लेटफार्म खड़गपुर में था। लेकिन क्या है कि वर्तमान में भारत के साथ साथ विश्व में सबसे लंबा प्लेटफार्म गोरखपुर उत्तर उत्तर प्रदेश में है। तो वर्तमान में ये 2011 के केस में ये सही है खड़गपुर में, लेकिन वर्तमान में ध्यान दीजिएगा कि वर्तमान में भारत के साथ साथ, भारत के साथ साथ विश्व का विश्व का सबसे लंबा प्लेटफॉर्म गोरखपुर। गोरखपुर कहाँ है? तो उत्तर प्रदेश में, गोरखपुर में है। गोरखपुर में उत्तर पूर्व रेलवे का मुख्यालय भी है। गोरखपुर में उत्तर पूर्व रेलवे का मुख्यालय भी है। तो प्रश्न के हिसाब से 2011 के हिसाब से खड़गपुर सही है, लेकिन यदि प्रेजेंट की बात करें तो गोरखपुर होगा। यह भारत का ही नहीं, पूरे विश्व का सबसे लंबा प्लेटफॉर्म है। नेक्स्ट है कि भारत का सबसे शुष्क क्षेत्र है, सबसे शुष्क क्षेत्र पूरब, पूर्व, पश्चिम, उत्तर या दक्षिण, शुष्क क्षेत्र। तो इसका सही आंसर होगा पश्चिम। भारत का सबसे शुष्क क्षेत्र जो है पश्चिम है, और इस क्षेत्र में मतलब पश्चिम क्षेत्र में, पश्चिम क्षेत्र में ध्यान रखेंगे, पश्चिम क्षेत्र में संपूर्ण राजस्थान, संपूर्ण राजस्थान का मरुस्थलीय भाग आता है, मरुस्थलीय भाग आता है। तो भारत का सबसे शुष्क क्षेत्र तो पश्चिम, और पश्चिम क्षेत्र में आपका क्या आएगा? भारत इस क्षेत्र में आपका संपूर्ण राजस्थान का मरुस्थलीय भाग आता है, इसलिए इसको शुष्क क्षेत्र कहते हैं, मरुस्थल के कारण ही। नेक्स्ट प्रश्न है 41 कि निम्नलिखित में कौन सा भिन्न है? सागर, झील, नदी या तालाब, इसमें भिन्न कौन है?
तो इसमें भिन्न है तालाब। हमारा करेक्ट आंसर जो होगा वह होगा डी। और डी कहने का मतलब क्यों डी होगा? तो सागर जो है यह प्राकृतिक है, यह प्राकृतिक है। झील भी आपका प्राकृतिक है, नदी भी जो है आपका प्राकृतिक है, लेकिन तालाब क्या प्राकृतिक है? नहीं है ना। तो तालाब जो है वह कृत्रिम है। तो इन चारों में से जो डिफरेंट है वह है तालाब। क्यों? क्योंकि इसको कृत्रिम कहते हैं। कृत्रिम इसलिए कहते हैं कि इसको मानव लोग बनाते हैं, आदमी बनाते हैं, तो यह एक कृत्रिम है। बाकी ये सभी जो है जल के प्राकृतिक स्रोत हैं, तो इसलिए तालाब जो है इन सबों में से भिन्न है। नेक्स्ट है कि बिहार राज्य में केला उत्पादन का प्रसिद्ध क्षेत्र है। बिहार राज्य में केला उत्पादन का जो प्रसिद्ध क्षेत्र है कौन? भागलपुर, हाजीपुर, मुंगेर या पटना? तो ध्यान रखेंगे इसका सही उत्तर जो होगा वह होगा हाजीपुर। हाजीपुर जो है बिहार का केला उत्पादन का प्रसिद्ध क्षेत्र है। हाजीपुर, हाजीपुर कहाँ पड़ता है? तो हाजीपुर आपका बिहार में पड़ता है और ये है आपका केला उत्पादन का प्रसिद्ध क्षेत्र है। नेक्स्ट है कि सोनपुर के अतिरिक्त भारत में पशु मेला कहाँ आयोजित किया जाता है? सोनपुर में पशु मेला लगता है। तो सोनपुर के अतिरिक्त, सोनपुर को छोड़कर भारत में पशु मेला कहाँ आयोजित किया जाता है? दिल्ली में, लालपुर में, पुष्कर में या जालौर में? तो इसका सही आंसर जो होगा वह होगा आपका सी, पुष्कर में। तो ध्यान देने की बात है कि सोनपुर जो है ना, सोनपुर बिहार में है और सोनपुर में भारत का सबसे बड़ा, ध्यान ये प्रश्न पूछा जाता है, सबसे बड़ा पशु मेला लगता है भारत में। ये सोनपुर में भारत का सबसे बड़ा पशु मेला लगता है। इस सोनपुर के अतिरिक्त आप ध्यान दीजिएगा कि सोनपुर के अतिरिक्त सोनपुर के अतिरिक्त आपका पुष्कर। पुष्कर कहाँ है? तो ध्यान दीजिएगा, पुष्कर आपका राजस्थान में पड़ता है। सोनपुर के अतिरिक्त पुष्कर में भी प्रसिद्ध पशु मेले का आयोजन किया जाता है। तो सोनपुर में भी और पुष्कर में दोनों जगह जो है प्रसिद्ध प्रसिद्ध पशु मेले का आयोजन किया जाता है। नेक्स्ट है 44 कि विष्णुपद मंदिर कहाँ स्थित है? पटना में, दानापुर में, जमुई में या गया में? तो विष्णुपद मंदिर जो है वह गया में है। विष्णुपद मंदिर कहाँ स्थित है? तो गया में स्थित है और गया जिले में स्थित है। ध्यान दीजिएगा कि गया में है आपका विष्णुपद मंदिर, गया में विष्णु पद मंदिर है। और एक प्रश्न बहुत कॉमनली पूछा जाता है कि पटना जिले में, पटना जिले में ये प्रश्न आप ध्यान रखिएगा कि पटना जिले में जो है इसी तरह का फेमस है, वह है महावीर मंदिर। महावीर मंदिर। तो ये पूछ ले कि महा, महावीर मंदिर कहाँ है, तो पटना में, और विष्णुपद मंदिर कहाँ है, तो गया में। इसको ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट है कि बिहार का शोक निम्नलिखित में किसे कहा जाता है? अजय को, बागमती को, सोन को या कोसी को? तो ध्यान दीजिएगा, इसका सही आंसर जो होगा वह होगा कोसी। कोसी को बिहार का शोक नदी भी कहते हैं। तो क्यों? क्योंकि कोसी नदी जो है दिशा परिवर्तन के लिए प्रसिद्ध है। क्योंकि, क्यों कहते हैं बिहार का शोक? क्योंकि कोसी नदी दिशा परिवर्तन के लिए प्रसिद्ध है। दिशा परिवर्तन के लिए प्रसिद्ध है। वर्षा के समय दिशा परिवर्तन के कारण, दिशा परिवर्तन के कारण बड़ी मात्रा में कृषि योग्य भूमि जलमग्न हो जाती है।
तथा जन धन की हानि हो जाती है। इसीलिए कोसी नदी को बिहार का शोक भी कहते हैं। एक चीज और ध्यान रखिएगा, कोसी नदी का उद्गम स्थल जो है, ये भी प्रश्न कभी आ सकता है कि कोसी नदी का उद्गम स्थल, कोसी नदी का उद्गम स्थल सप्तकोशिकी, सप्तकौशिकी, ये भी प्रश्न इंपॉर्टेंट है आपका, ये भी आ सकता है। सप्तकोशिकी पूर्वी नेपाल में है, ये पूर्वी नेपाल है। ये भी प्रश्न आप समझ गए कि कोसी नदी का यदि उद्गम स्थल की बात करें तो सप्तकोशिकी, और सप्तकोशिकी आपका पूर्वी नेपाल में है। तो मित्रों, यदि ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब कर लेंगे और बेल आइकन्स को दबा लीजिएगा। इससे होगा क्या कि मैं जब भी वीडियो डालूंगा तो इसकी सूचना आपको तुरंत मिल जाएगी। तो एक बार पुनः रिक्वेस्ट है कि आप प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और लाइक बटन दबाना नहीं भूलेंगे। यदि आप लाइक बटन दबाते हैं तो मेरा उत्साह बढ़ता है, तो प्लीज़ लाइक बटन ज़रूर दबा देंगे। धन्यवाद।